अब ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स कह रहे हैं सर कि क्या अब जो All india Quota का Cut Off है वो स्काई रॉकेटिंग हो जाएगा। देखिए, अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं, मीन्स मेरे वीडियोस लगातार देख रहे हैं, तो मैंने जो इन्फॉर्मेशन रिजल्ट से पहले दी थी वही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है, क्योंकि मेरी जो बेस स्कोर था 600 प्लस का वो 18 से 20 हज़ार रैंक का था, तो मैंने उसी के हिसाब से आपको कैलकुलेशन करके बताया थी डेटा। तो मैंने जिस जिस कैंडिडेट्स को बताया था कि हाँ आपका सिलेक्शन हो जाएगा, 100% हो जाएगा, उनका तो 100% है ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। अब ये बात कर लेते हैं कि क्या All india Quota का Cut Off Category Wise क्या हो सकता है और कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करेंगे। केवल मुंह उठा के वीडियोस मैं नहीं बनाता हूँ, एक एक चीज़ बारीकी से आपको समझाता हूँ, कोशिश करता हूँ, समझने की कोशिश करिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, अब All India Quota Cut Off दो बातों पे डिपेंड करेगा। हालांकि मैंने जो Cut Off पहले बताए थे वो भी 605 के करीब बताया था, ये इतना जा सकता है, लेकिन ये इस बात पे डिपेंड करेगा। पहली बात, इस बार सीटें इंक्रीज हो रही हैं। यूपी जैसे स्टेट में 900 सीटें बढ़ रही हैं, जिसका सीधा सीधा प्रभाव All india Quota में लगभग 135 150 सीट के करीब All india Quota में जाएंगी। इसी तरह से एम्स की भी, जिस एम्स इंस्टीट्यूट में पिछली बार 50 सीट्स थी या 100 सीट्स थी, वो अपग्रेड होंगी, वो बढ़ती हैं हर साल। 50 सीट्स को 100 किया जाता है, ऐसा हर बार होता है, तो वहाँ पे भी सीटें इंक्रीज होंगी। कुछ और स्टेट है जहाँ पे जी एम सीज आई हुई हैं, तो ओवरऑल सीटें कितनी जाती हैं इस पे डिपेंड करता है। दूसरा, आपका रिजर्वेशन, जैसे कि आपने देखा हो neet पीजी की काउंसलिंग रोकी गई है, 27% ओबीसी और 10% ईडब्ल्यूएस का जो All india Quota में 15% काउंसलिंग में, यहाँ पे 50% काउंसलिंग में जो यहाँ पे दिया गया था इस बार रिजर्वेशन, उसके रिगार्डिंग तो पूरा मैटर क्या है, रिजर्वेशन मिलता है नहीं मिलता है, सीट मैट्रिक्स एक बार आ जाएगी All india Quota की तो आपको पूरा क्लियरेंस हो जाएगा। लेकिन अगर आप पिछली बार की Cut Off में आ रहे हैं, पिछली बार का All india Quota के Cut Off में आ रहे हैं, तो इस बार आप मान के चलिए कि आपका हो जाएगा। अगर आपका स्कोर 610 के करीब, छः सौ, छः सौ दस, छः सौ पंद्रह के करीब लाई कर रहा है तो आप सेफ हैं। इसी तरह से एस सी एस टी के कैंडिडेट्स का भी लगभग एस सी कैंडिडेट्स का 500, एस टी कैंडिडेट्स का 490, 495 के करीब अगर है तो यहाँ पे कोई डाउट नहीं है आपका, All india Quota से सीटें आपको मिल जाएंगी।
इसी तरह से ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स का। अभी फैक्टर पे डिपेंड करेगा कि जनरल का कट ऑफ और ओबीसी का कट ऑफ, इन दोनों के बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, फोर टू फाइव मार्क्स का डिफरेंस होता है। अगर ये रूल इम्प्लीमेंट हो जाता है 27% ओबीसी और 10% ईडब्ल्यूएस के हिसाब से आपको सीटें मिलती हैं, तो जनरल का cut off four to five marks ऊपर रहेगा, थोड़ा ज़्यादा जा सकता है। लेकिन 610 615 के करीब अभी मैं ये मान के चल रहा हूँ, ये चेंज होगा। अगर एक बार सीट मैट्रिक्स आएगी तो चेंज हो सकता है, पहले मैं बता दे रहा हूँ आपको। तो इतना हो सकता है दोस्तों All india Quota का। अगर आप लास्ट ईयर के कट ऑफ में, जैसे मैं पहले भी मेरे पुराने वीडियोस देखिए अभी एक, एक महीने पहले, लास्ट ईयर के कट ऑफ में अगर आप आए तो अपने आप को सेफ महसूस कर लीजिए, आप सेफ हैं। All india Quota से सीटें नहीं मिलेंगी तो आपको स्टेट कोटा से सीटें ज़रूर मिल जाएंगी। अब यहाँ पे ये डिपेंड करता है स्टेट कोटा में कि किस स्टेट का परफॉर्मेंस कैसा है, वो पता चलेगा जब आपकी स्टेट मेरिट आएगी। अभी तो ये फ़िलहाल All india Quota का है, स्टेट कोटा का वीडियो बहुत ही जल्द आपको आएगा और प्रॉपर एनालिसिस के बाद ही आएगा। यहाँ पे मेरा मकसद ये नहीं होता कि मुंह उठा के केवल डेटा डाल दिया जाए, 610, 615, 620, ये सब मैं नहीं करता हूँ। एक जेन्युइन पॉइंट के बेस पे ही वीडियो बनाता हूँ। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करें। That's all.